हेलो गाइज, मैं उपेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Anmol video. स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं आपके बीच क्लास 9th 2020 का साइंस का आंसर शीट। जी हाँ दोस्तों, आंसर की मैं लेकर आया हूँ आपके बीच। <clears throat> तो दोस्तों प्रश्न पत्र को सामने रखिए और पेन या पेंसिल लेके बैठें और आप इस आंसर की से आप आंसर मिलाते जाएं। अंत में आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आपके इन 40 सवालों में कितने जवाब सही हुए। तो ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों अगर आप पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। हमारा चैनल है दोस्तों Anmol video and educational channel. तो दोस्तों अगर आप हमसे कुछ विशेष चैट करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों 7050627934। तो दोस्तों देर न करते हुए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों आज के इस प्रश्न पत्र का पहला सवाल। आज का पहला सवाल है दोस्तों, त्वरण का एसआई मात्रक है। तो इसका दोस्तों मैं बताना चाहता हूं, आज मैं सबका सिर्फ आंसर बताता जाऊंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं डिफाइन के साथ बताऊंगा कि जो आज का जो आंसर होगा 4 मतलब 4 ऑप्शन में जो भी सही होगा उसके बारे में डिटेल बताऊंगा अगला वीडियो में। तो समय को देखते हुए आज शुरू करते हैं। तो दोस्तों त्वरण का एसआई मात्रक है option A metre, B metre प्रति सेकंड, सी मीटर प्रति second square, D metre square second square. तो ऑप्शन यहाँ पे होगा आपका तीसरा नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निम्न में कौन सदिश राशि नहीं है? तो इसका आंसर होगा चाल। आगे देखते हैं दोस्तों, इकाई समय में वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी, इसका आंसर होगा चाल। आगे देखते हैं दोस्तों, निम्न में कौन सा सही है? इसका आंसर होगा 3 नंबर। आगे देखते हैं दोस्तों, 3 kg द्रव्यमान की वस्तु पर 12 न्यूटन का बल लगाने से उत्पन्न त्वरण होगा। आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ये 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आगे देखते हैं दोस्तों, छठा नंबर, चार वस्तुओं ए, बी, सी तथा डी के द्रव्यमान क्रमशः 6 kg, 10 kg, 15 kg तथा 18 kg हैं, किसका जड़त्व सबसे अधिक होगा? तो दोस्तों इसमें आंसर हो जाएगा दोस्तों डी नंबर। आगे देखते हैं दोस्तों, न्यूटन का गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है दोस्तों? तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन 3 तीसरा।
आगे देखते हैं दोस्तों, किसी एम द्रव्यमान की वस्तु जिसका वेग भी है का संवेग होगा, तो इसका जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 4। आगे देखते हैं दोस्तों, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 2। आगे देखते हैं दोस्तों, 10वां सवाल, 1 किलोग्राम द्रव्यमान वाले पिंड का भार है, तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 3 9.8 न्यूटन। आगे देखते हैं दोस्तों, खींचे हुए रबर के छल्ले में कौन सी ऊर्जा संचित होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं दोस्तों, किसी तरंग के तरंग वेग भी तरंग दैर्ध्य लैम्डा तथा आवृत्ति एन में क्या संबंध है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पहला ही इसका आंसर सही होगा। आगे देखते हैं दोस्तों, तरंग के आवर्तकाल टी तथा आवृत्ति एफ में क्या संबंध होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 2, एफ बराबर 1/t या फिर टी बराबर 1/f। आगे देखते हैं दोस्तों, 14वां सवाल, निम्नलिखित में कौन पदार्थ है, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ठंडा पेय। आगे देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन कोलाइड है, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों चीनी का शरबत। आगे देखते हैं दोस्तों, यौगिक उदाहरण है, यौगिक किसका उदाहरण है दोस्तों, जल का। आगे देखते हैं दोस्तों, निलंबन में परिक्षेपित कणों का आकार होता है, आंसर हो जाएगा 100 nm के बराबर। आगे देखते हैं दोस्तों, 18 नंबर, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 2 NaCl। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा तत्व मुक्त परमाणु के रूप में पाया जाता है, आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन। आगे देखते हैं दोस्तों, 20वां सवाल, 5.85 ग्राम NaCl बराबर होता है, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 3। आगे देखते हैं दोस्तों, 6.022 × 10⁻²³ कणों के समूह को क्या कहा जाता है, आंसर हो जाएगा दोस्तों मूल। आगे देखते हैं 22वां सवाल, परमाणु के तीसरे कोश में अधिक से अधिक कितने न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 8। आगे देखते हैं दोस्तों, मैग्नीशियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में कौन सा है, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 3 282। आगे देखते हैं दोस्तों, किस कण में द्रव्यमान होता है किंतु आवेश नहीं होता, वो होगा न्यूट्रॉन। आगे देखते हैं दोस्तों, किसी तत्व के परमाणु में 6 न्यूट्रॉन और 6 प्रोटॉन है, तो तत्व का परमाणु द्रव्यमान क्या होगा, तो दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा 3 नंबर 12 है। आगे देखते हैं दोस्तों, पावर का कोशिका का पावर हाउस क्या कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया। आगे देखते हैं दोस्तों, 27वां सवाल, पादप कोशिका के चारों तरफ पाए जाने वाली झिल्ली का नाम, आंसर हो जाएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि प्लाज्मा झिल्ली।
आगे देखते हैं दोस्तों 28वां सवाल, निम्नांकित में से कौन फ्लोएम का भाग नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों 4 ऑप्शन स्नायु। आगे देखते हैं दोस्तों कौन सा ऊतक जल और खनिज का वहन करता है? इसका आंसर हो जाएगा जाइलेम। आगे देखते हैं दोस्तों 30वां सवाल, कोर्क कोशिकाओं में पाया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 सुब्रीन। आगे देखते हैं दोस्तों स्पाइरोगायरा है, ऑप्शन हो जाएगा एक कवक। आगे देखते हैं दोस्तों एक कोशी जंतु, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अमीबा। आगे देखते हैं दोस्तों 33, किस जंतु में विषैले उपांग पाए जाते हैं? इसका आंसर हो जाएगा बिच्छू। आगे देखते हैं दोस्तों निद्रा रोग उत्पन्न करता है, आंसर होगा ट्रिपेनोसोमा, ऑप्शन नंबर 1। आगे देखते हैं दोस्तों पेचिश का कारक जीव कौन सा होगा? आंसर हो जाएगा एंट अमीबा। आगे देखते हैं दोस्तों आयन मंडल का विस्तार, इसका ऑप्शन नंबर 1 ही सही होगा, 80 किलोमीटर से 640 किलोमीटर। आगे देखते हैं दोस्तों 37 सवाल, 10 डिग्री सेल्सियस तापक्रम बराबर है। दोस्तों आपको याद होगा मैं जब साइंस का प्रैक्टिस सेट करवा रहा था उसमें मैंने बताया था कि 10 डिग्री सेल्सियस 10 डिग्री तापक्रम जो बराबर होता है वो 283 केल्विन के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा दोस्तों। आगे देखते हैं निम्नलिखित में कौन तत्व नहीं है? तो इसका जवाब हो जाएगा दोस्तों पानी। पानी तत्व नहीं है, पानी यौगिक होता है दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों 39वां सवाल, दूध के उत्पादन में क्रांतिकारी वृद्धि को कहते हैं। दोस्तों मैं इस सवाल को आपको प्रैक्टिस शीट में भी करवाया था, आपको याद होगा दोस्तों। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 श्वेत क्रांति। आगे देखते हैं दोस्तों आज का लास्ट सवाल, एथिलीन डाई ब्रोमाइड है, इसका जवाब हो जाएगा दोस्तों धूमक, ऑप्शन नंबर 4। तो दोस्तों आज का सवाल समाप्त हो चुका है और आपको ये पता चल गया होगा कि आपके 40 में से कितने जवाब सही हुए हैं। तो आप इसे कमेंट करके बता सकते हैं, है ना, कि आपके 40 में से कितने सवाल का जवाब सही हुए। ठीक है, तो कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो आप दिल से लाइक कर दीजिएगा और अपने साथियों में शेयर कर दीजिएगा। अपने साथियों के जितने सारे व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक में, सब में इसको फैला दीजिए दोस्तों। दोस्तों आप हमारा सपोर्ट कीजिए और मैं आपका सपोर्ट करूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस आज के जो मैं तो सिर्फ जवाब दिया हूँ, ऑप्शन का आंसर बताया हूँ, लेकिन अगला वीडियो में मैं इसको डिफाइन करके लाऊंगा, है ना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।